हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के लिए CTET science NCERT series यहाँ पे कंटिन्यू करूँगी और आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के साथ प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट 16 यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ, जो कि आपका है डे 35। इससे पहले वाले सेशन में मैंने आप लोगों के साथ कंबशन एंड फ्लेम और साथ ही साथ इसके अलावा कोल एंड पेट्रोलियम, इन दोनों चैप्टर को यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश की है। और आज के इस सेशन में मैं इन दोनों चैप्टर के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके एग्जामिनर द्वारा फ्रेम किए गए हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, ताकि ये दोनों चैप्टर आपका अच्छे से यहाँ पे कंपाइल हो। अगर आप CTET paper two maths science के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको साइंस और मैथ्स की क्लासेस देखने को मिलेंगी। कंटेंट सेशन और पैडागॉजी सेशन मैंने यहाँ पे तैयार किए हैं, जो कि आप लोगों को कमेंट सेक्शन में पिन फॉर्म में इनकी प्लेलिस्ट यहाँ पे मिल जाएंगी, ताकि आप सीक्वेंस से इन वीडियो को देख सकें। इसके अलावा अगर आप लोगों को ये क्लासेस पसंद आती है, क्लासेस के लिए अपडेटेड रहना चाहते हैं, तो साथ में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स वहाँ से मिल सकें। तो चलिए मैं आप लोगों के साथ आज डे 35 यानी कि प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट 16 यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, ताकि ये दोनों चैप्टर के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उससे आपको आइडिया लगे कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जामिनर द्वारा पूछे गए हैं। तो चलिए आज का इंपॉर्टेंट सेशन हम शुरू करते हैं।
अब मैं आप लोगों के साथ coal and petroleum and combustion and flame इन दोनों चैप्टर के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो यहाँ पे डिस्कस करूंगी। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारे सामने है कि the incomplete combustion of fuel produces a gas which is poisonous and reduce the oxygen carrying capacity of the blood. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कंबशन की बात की गई है कि अगर अपूर्ण तरीके से दहन हो यानी कि इनकम्प्लीट कंबशन हो किसी भी फ्यूल का, किसी भी ईंधन का, तब उस समय एक ऐसी गैस निकलती है जो कि पॉइजनस होती है सबसे पहले, और साथ ही साथ जो हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है उसको ये कम कर देती है। और ये मैंने आप लोगों के साथ कंटेंट के सेशन में भी यहाँ पे डिस्कस किया था कि यहाँ पे कंप्लीट कंबशन में तो इस तरीके की पॉइजनस गैस नहीं निकलती, पर जब इनकम्प्लीट कंबशन होता है तो इस समय निकलता है कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि पॉइजनस नेचर का होता है, और साथ ही साथ हमारे हीमोग्लोबिन के साथ ये बाइंड हो जाता है, जिससे ये करता क्या है कि हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं होने देता और ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो है वो कम हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका बी ऑप्शन। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूंगी। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट मैंने आपके साथ तीन कॉन्सेप्ट डिस्कस किए थे, एक कैलोरीफिक वैल्यू यानी कि ऊष्मीय मान, इसके अलावा इसकी अवस्था और यहाँ पे जो इग्निशियस टेम्परेचर होता है इससे रिलेटेड पूछ रखा है, और ये बोल रखा है कि इनमें से कौन सा बेस्ट होगा एक डोमेस्टिक फ्यूल के यूज़ में। तो देखिए सबसे पहले कैलोरी मान से आपको कौन सी वैल्यू यहाँ पे मिलती है। कैलोरीफिक वैल्यू की मदद से हमें पता चलता है कि हमें एनर्जी कितनी मिलेगी, यानी कि इसका एनर्जी का हमें अमाउंट पता चलता है। तो हम चाहेंगे कि किसी भी ईंधन को जला के हमें ज़्यादा एनर्जी मिले, सिंपल सी बात है। और इग्निशियस टेम्परेचर होता क्या है कि मिनिमम टेम्परेचर जिसमें आपका ईंधन जो है वो आग पकड़ ले। तो देखिए बहुत ज़्यादा मिनिमम भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा मिनिमम होगा तब वो क्या कर सकता है, वो फायर को, आग को पकड़ सकता है। तो हम चाहेंगे कि मॉडरेट हो, मतलब बहुत ज़्यादा तो बिल्कुल भी ना हो, और ऐसा ना हो कि मतलब बहुत ज़्यादा का मतलब ये है कि मैक्सिमम अगर टेम्परेचर होगा तो वो टाइम लगाएगा आग पकड़ने में। मिनिमम टेम्परेचर यानी कि कम से कम टेम्परेचर जब वो आग पकड़ ले। तो देखिए यहाँ पे पहला जो ईंधन दे रखा है वो दे रखा है कि इसका कैलोरीफिक वैल्यू आपका हाई होगा। हाई होगा तो हमें हाई वाली चीज़ तो चाहिए। स्टेट यहाँ पे बोल रखा है कि ये ठोस है, तो देखिए अगर ठोस है तो इसे इधर उधर ले जाने में दिक्कत होगी, ट्रांसपोर्टेशन में दिक्कत होगी, ऐसा हमें नहीं चाहिए। और अगर इग्निशन टेम्परेचर हाई होगा तो वो जल्दी जलेगा नहीं, तो ये वाला ऑप्शन तो आपका कट जाता है। इसके अलावा बी में यहाँ पे बोल रखा है कि कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो मॉडरेट है, तो ठीक है, हमें आ, मतलब ना ज़्यादा ना कम हमें एनर्जी मिलेगी, ठीक है। और गैस यहाँ पे बोल रखा है गैस स्टेट में, गैस स्टेट में आप इजीली ट्रांसपोर्ट कर सकते हो, बट यहाँ पे इग्निशियस टेम्परेचर हाई है, हमें हाई नहीं चाहिए, हमें मिनिमम टेम्परेचर चाहिए होता है, तो बी वाला ऑप्शन भी यहाँ पे कट जाता है। अब अगला यहाँ पे देखेंगे कि कैलोरीफिक वैल्यू जो है मॉडरेट दे रखी है। मॉडरेट का मतलब क्या है कि आपको ठीक ठीक एनर्जी मिल जाएगी, पर डी ऑप्शन में बोल रखा है कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो आपको कम मिलेगी। अगर कम मिलेगी तो हम ऐसा फ्यूल यूज़ क्यों करेंगे, हमें तो एनर्जी तो थोड़ी ज़्यादा मिलनी चाहिए, तो डी यहाँ पे कट जाता है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो सी जो है एक आइडियल फ्यूल माना जाएगा, आइडियल तो क्या एक बेस्ट सूटेड फ्यूल माना जाएगा अगर आप एक डोमेस्टिक फ्यूल की तरह उसे यूज़ कर रहे हैं कि कैलोरीफिक वैल्यू मॉडरेट मिलेगी, गैस स्टेट में होगा और इग्निशियस टेम्परेचर भी मॉडरेट है, ना ज़्यादा ना कम। देखिए बहुत कम होने से वो आग पकड़ लेता है और बहुत ज़्यादा होने से वो टाइम लगाता है ज़्यादा जलने में, तो यहाँ पे मॉडरेट वाली चीज़ें चल जाएंगी। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सी जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। मैं उम्मीद करूंगी कि ये सेशन यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन जो मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पे जो कोल है इसके जो प्रोडक्ट मैंने आपके साथ डिस्कस किए थे उससे रिलेटेड एक मैच द फॉलोइंग दे रखा है, और साथ ही साथ यहाँ पे हमने ब्यूटामीन जो देखा था इससे रिलेटेड भी हमें मैच द फॉलोइंग दे रखा है। अब एक एक करके हम यहाँ पे देखते हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पे यहाँ पे सूट करेगी। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पे कोक दे रखा है।
तो अगर मैं कोक के यूज़ की बात करूँ तो जो स्टील को मैन्युफैक्चरिंग में यहाँ पे कोक जो है ये आपका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे कोल तार की बात करें तो कोल तार की मदद से हमारे जो परफ्यूम वगैरह है वो बनाए जाते हैं। साथ ही साथ नैफ्थलीन बॉल जो बनाई जाती है, जो कि यहाँ पे इंसेक्ट को रिपेल करती है, वो भी कोल तार से बनाई जाती है। और कोल गैस की अगर हम बात करें तो कोल गैस जो है यहाँ पे इंडस्ट्री में एज अ फ्यूल यहाँ पे यूज़ किया जाता है। और ब्यूटामीन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे रोड सॉफ्टनिंग में इसे यूज़ किया जाता है, यानी कि डी का जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इस हिसाब से हमारा जो कॉम्बिनेशन यहाँ पे सही बैठेगा वो बैठेगा आपका ए ऑप्शन। तो इस तरीके से अगर आपको एक से दो यूजेस भी पता है तो आप इस तरीके के क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, which of the following is the purest form of carbon. बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि कार्बन का प्योरेस्ट फॉर्म क्या है। कार्बन का जो प्योरेस्ट फॉर्म होता है, देखिए कार्बन के तीन तरीके के आपके फॉर्म यहाँ पे, सॉरी कोक जो आपका यहाँ पे हमारा कोल है, कोल के आपके मेन तीन प्रोडक्ट होते हैं। एक होता है यहाँ पे कोक, एक होता है कोल तार और एक होता है कोल गैस। यहाँ पे चारकोल तो हमें अलग से दे रखा है और इन तीनों में से जो प्योरेस्ट फॉर्म कार्बन का होता है वे होता है आपका कोक। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ए ऑप्शन। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करें तो देखिए इस चैप्टर को, यानी कि जो आपका कैंडल फ्लेम का टॉपिक है उसको यहाँ पे जो हमारा फाइबर टू फैब्रिक चैप्टर होता है उससे लिंक करके क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस तरीके के क्वेश्चन के लिए भी आपको मेंटली प्रिपेयर रहना है कि इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में फ्रेम कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें अलग-अलग ऑप्शन दे रखे हैं, हमें पहचानना है कि इनमें से क्या होगा। सबसे पहले एक्स दे रखा है, एक्स में बोल रखा है burn with bright flame and greyish black ash is left, यानी कि एक्स को जब आप जलाते हो कैंडल की फ्लेम में तो वो ब्राइट फ्लेम देता है और ग्रेश ब्लैक ऐश वहाँ पे छोड़ देता है। अब वाई के बारे में बोल रखा है burn with crackling and produce black crisp ash. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि uh, यहाँ पे uh, अगर आप वाई को अगर आप जलाते हो तो वाई को जलाने पे आपको जो यहाँ पे जला हुआ प्रोडक्ट है वो यहाँ पे कैसा मिलता है, यहाँ पे दरदरी राख आपको मिलती है, थोड़ी सी खुरखुरी टाइप की। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे जेड की बात करें तो यहाँ पे बोल रखा है मेल्ट ऑन बर्निंग। अब देखिए ये सीधा ही मेल्ट हो जाता है। अगर आप सारी चीज़ें देखें तो जेड आपको यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। जेड आपका होता है रायन। रायन के कपड़े जो है वो किचन में मना किए जाते हैं पहनने को। और क्यों मना किए जाते हैं? क्योंकि अगर उसमें आग एकदम से पकड़ ले तो वो सीधा ही मेल्ट हो जाएगा, वो कोई राख वगैरह नहीं बनाता और मेल्ट होते होते पूरा कपड़ा जो है वो जल्दी जल सकता है। तो जेड तो आपका यहाँ पे रायन होगा। तो इस हिसाब से दो ऑप्शन तो आपके इस तरीके से यहाँ पे कट गए।
इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो अगर आप यहाँ पे कंपेयर करें कि इसमें बी या डी में से कौन सा ऑप्शन होना चाहिए, तो ये देखिए वाई के लिए हमें क्या बोल रखा था कि वाई को अगर आप जलाओगे तो कुछ खुरदुरापन निकलेगा। तो ये आपको कब देखने को मिलता है, जब आप यहाँ पर किसी भी वूल को जलाते हो। तो देखिए जो हमारा ऊन होता है, ऊन को जब आप जलाओगे तो आप नोटिस करोगे कि उसमें दरदरी राख निकलेगी जब उसे जलाई जाती है। और जब आप जूट को यानी कि ऊन को अगर आप जूट को आप जलाओगे तो जूट को जलाने पे यहाँ पे आपको ब्राइट लाइट जो है वो देखने को मिलेगी। तो इस हिसाब से अगर आप कंपेयर करके इस क्वेश्चन को करो तो इस क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, जिसके अंदर ये बोल रखा है which of the following represent a group of petrochemical, यानी कि पेट्रोकेमिकल इनमें से कौन सा है, मतलब पेट्रोलियम के जो मेनली प्रोडक्ट है। तो रायन तो है नहीं, रायन तो आपका यहाँ पे फाइबर्स के टॉपिक में आ जाएगा। इसके अलावा कास्टिक सोडा ये आपका नहीं है। इसके अलावा कोल तार की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका कोल के प्रोडक्ट में से एक है। तो बचा क्या है यहाँ पे, ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल, यहाँ पे पॉलिएस्टर और यहाँ पे ब्यूटामीन। ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा जो कि आपका है सी ऑप्शन। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करें तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि identify the group of constituent of petroleum, यानी कि पेट्रोलियम के फिर से आपको प्रोडक्ट पूछ रखे हैं इस क्वेश्चन में। तो रायन नहीं होगा, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, और ये दूसरा क्वेश्चन है। अब यहाँ पे कास्टिक सोडा नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप देखें लास्ट ऑप्शन में भी रायन मिल रहा है, तो यहाँ करेक्ट आंसर होगा जो आपके ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल है, पैराफिन वैक्स हो गया और बिटुमिन जो कि रोड सॉफ्टनिंग में भी यूज़ होता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। पेट्रोलियम के प्रोडक्ट से रिलेटेड कई बारी आपके एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो जो मैंने आप लोगों के साथ फ्लो चार्ट टेबल डिस्कस किया था वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप बहुत अच्छे से यहाँ पे प्रिपेयर करिएगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रही हूँ। तो देखिए इस क्वेश्चन के अंदर हम लोगों को बोल रखा है कि आपको प्रॉपर्टी बता रखी है चार अलग-अलग फ्यूल की, ए बी सी डी। अब इसमें हम लोगों को बताना है कि हम इनमें से कौन सा बेस्ट, अ, यूज़ करें डोमेस्टिक पर्पस के लिए। तो यहाँ पे बस वैल्यू इनकी दे दी। तो देखिए कैलोरीफिक वैल्यू जो है हर कोई चाहेगा कि सबसे ज़्यादा हो, सिंपल सी बात है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो स्टेट कैसा चाहिए हमें, एक गैस स्टेट चाहिए। और अगर हम यहाँ पे देखें तो नेक्स्ट यहाँ पे बोल रखा है जो इग्निशियस टेम्परेचर है वो लो हो। तो अगर आप इसमें इग्निशियस टेम्परेचर जो है वो अगर आप लो लेते हैं तब यहाँ पे आपको दिक्कत हो जाएगी क्योंकि वो जल्दी आपका आग पकड़ सकता है। मैंने आपको बताया था इग्निशन टेम्परेचर हमें कम लेना है, मिनिमम टेम्परेचर लेना है, पर बिल्कुल लो वाला केस आपको नहीं लेना। लो वाला केस इसलिए नहीं लेना क्योंकि बहुत लो लो होगा तो आग पकड़ सकता है, तो ये वाला केस हम यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे। इसके बाद अगला केस कौन सा है जिसमें कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो 45 है, क्योंकि बाकी में तो 17 और 20 तो कम हो जाएगा। अब 45 वाले में स्टेट क्या है, लिक्विड, तो देखिए सॉलिड नहीं है तो लिक्विड को ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। और यहाँ पे इग्निशियस टेम्परेचर क्या है, यहाँ पे मॉडरेट है, तो आपको मॉडरेट वाली चीज़ों को लेते हुए चलना है। तो पिछले क्वेश्चन की तरह हमने कैलोरीफिक वैल्यू भी आपकी कैसे ली है, मॉडरेट ली है। यहाँ पे स्टेट इस बार तरल हो गया और इग्निशियस टेम्परेचर मॉडरेट। अब सी ऑप्शन क्यों नहीं लिया, क्योंकि यहाँ पे इग्निशियस टेम्परेचर लो दे रखा है। लो वाले केस में जैसे कि अगर बहुत जल्दी आग पकड़ ले तो एकदम से उसमें आग लग के आप लोगों के लिए डेंजर का सिचुएशन हो सकता है, तो तब हम उस केस को कंसिडर नहीं करते, वो भी डोमेस्टिक यूज़ के लिए तो खास करके, घरेलू उपयोग के लिए तो खास करके। इस वजह से इस क्वेश्चन का जो बी आपका यहाँ पे फ्यूल है उसको हम एक आइडियल फ्यूल की तरह कंसिडर करेंगे। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि naphthalene ball that are use to repel moth and insect are obtain from. Naphthalene ball जो कि हम किसी भी कीड़े को या आप कह लीजिए कीड़े मकोड़ों को भगाने के लिए प्रयोग करते हैं, वो किससे प्राप्त होती है। तो अभी मैंने आपके साथ यहाँ पे जो कोल है इसके तीन प्रोडक्ट के बारे में बताया था। सबसे पहले कोल तार, इसके अलावा यहाँ पे कोल गैस और एक कोक। और जो कोक होता है ये आपका प्योरेस्ट फॉर्म है, ये इसका आंसर नहीं है। इसके अलावा कोल तार जो है ये यहाँ पे नैप्थलीन बॉल को रिपेल करने के लिए, साथ ही साथ परफ्यूम बनाने के लिए, इन पर्पस के लिए यहाँ पे यूज़ किया जाता है। इस हिसाब से जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ए ऑप्शन। इसके अलावा अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, a man purchases X to use it as a fuel for cooking, यानी कि एक्स को उसने परचेज किया है ताकि वो कुकिंग के लिए यहाँ पे खाना बनाने के लिए ईंधन के तौर पे उसे यूज़ कर सके। तो एक्स की क्या-क्या क्वालिटी होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे हमें एक्स की क्वालिटी जो है वो यहाँ पे पूछी गई है, तो एक एक करके हम इस चीज़ को यहाँ पे डिकोड करते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें तो हम लोगों को बोल रखा है चीप होना चाहिए, सस्ता होना चाहिए, पर लो इग्निशियस टेम्परेचर नहीं चाहिए, क्योंकि उससे कहीं ना कहीं यहाँ पे, अ, यहाँ इमरजेंसी का सिचुएशन या डेंजर का सिचुएशन हो सकता है। हाई कैलोरीफिक वैल्यू और लो इग्निशियस टेम्परेचर, देखिए हाई कैलोरीफिक वैल्यू तो हर कोई चाहता है, बट यहाँ पे आप कह नहीं सकते कि लो इग्निशियस टेम्परेचर वही आग वाली बात आ जाएगी, तो ए और बी को आप यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे। Moderate ignition temperature, moderate calorific value and non toxic. Non toxic यानी कि जो जहरीले, जहरीली ना हो और साथ ही साथ आपको ठीक ठाक यहाँ पे कैलोरिफिक वैल्यू दे, यानी कि आपको अमाउंट ऑफ हीट जो है ठीक ठाक मिले, तो ये सही है। Moderate ignition temperature and cheap, ये आप लोगों के लिए ठीक है। मॉडरेट क्यों चाहिए? क्योंकि आपको यहाँ पे उस चीज़ को जलाना है, बट अगर बहुत लो हो गई तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आप घर में कुकिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आपको दोनों चीज़ें ही मॉडरेट यहाँ पे यूज़ करनी है। और यहाँ पे ई हमें दे रखा है लो कैलोरिफिक वैल्यू। अब देखिए लो कैलोरिफिक वैल्यू तो बिल्कुल ही ठीक नहीं है, क्योंकि अगर कैलोरिफिक मान लो होगा तो आपको अमाउंट ऑफ हीट कम मिलेगा और अमाउंट ऑफ हीट हमें कम नहीं चाहिए, तो ई भी यहाँ पे नहीं होगा। तो यहाँ जो क्वालिटी होनी चाहिए उस फ्यूल की वो होनी चाहिए बी, सॉरी सी और डी, जो कि आपको डी ऑप्शन में दे रखा है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, जिसके अंदर ये बोल रखा है which of the following statement is correct regarding the temperature of blue zone that is the outermost zone of the flame. अब देखिए मैंने आप लोगों के साथ फ्लेम जो है कैंडल की वो डिस्कस किया था और मैंने बताया था कि जो सबसे आउटर मोस्ट जोन होता है उसमें सबसे जल्दी चीज़ें आपकी क्या होती हैं, गर्म होती है। क्यों? क्योंकि इसका कंप्लीट कंबशन होता है और ये ब्लू कलर का दिखाई पड़ता है। अब यहाँ पे बोल रखा है the temperature can not be measure, यानी कि इसका टेम्परेचर मापा नहीं जा सकता, ये तो कोई सेंस नहीं बनता। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है the temperature is around hundred degree Celsius. अगले में बोल रखा है the temperature is much higher than hundred degree Celsius और अगले में बोल रखा है the temperature is less than ten degree Celsius. तो देखिए टेम्परेचर कम तो होगा नहीं क्योंकि कंप्लीट कंबशन हो रहा है। और अगर हम इन दोनों ऑप्शन को कंपेयर करें तो एक में बोल रखा है कि टेम्परेचर जो है 100 डिग्री सेल्सियस है और एक में बोल रखा है टेम्परेचर जो है 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है। तो अगर उसका यहाँ पे कंप्लीट कंबशन हो रहा है और बहुत गर्म पार्ट है तो 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होगा। यहाँ पे अगर हम बी और सी ऑप्शन को कंपेयर करें तो सी जो ऑप्शन होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जामिनर द्वारा यहाँ पे पूछे गए हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे है जिसके अंदर हम लोगों से क्या पूछ रखा है कि आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है। और एक चीज़ और, यहाँ पे कैलोरिफिक वैल्यू की आपको एनसीईआरटी में एक टेबल दी गई है, उस टेबल को आप यहाँ पे, अ, कंसिडर करके भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अदरवाइज अगर हम एक जनरल ओवरव्यू लें तो भी आप इस क्वेश्चन को यहाँ पे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले ये बोल रखा है कि कैलोरिफिक वैल्यू आपको इनकरेक्ट जो है वो यहाँ पे आपको छांटना है।
तो अगर हम एक एक करके ऑप्शन को यहाँ पे डिकोड करें तो यहाँ पे बोल रखा है calorific value of coal is more than wood. तो देखिए अगर आप एक कोयले को जलाएंगे तो उससे अमाउंट ऑफ हीट एक लकड़ी से ज़्यादा मिलेगी, ये तो कॉमन सेंस से भी आप कर सकते हैं, ये सही है क्योंकि इनकरेक्ट ढूंढना है तो ये नहीं होगा। अगला है calorific value of biogas is more than LPG. जो एलपीजी होता है उसका कैलोरी मान ज़्यादा होता है, वो जल्दी आग पकड़ता है और अगर और ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट देता है। और बायोगैस जो है एक नेचुरल गैस है तो वो थोड़ा कम अमाउंट ऑफ हीट यहाँ पे प्रोड्यूस करेगा। तो यहाँ पर ये चीज़ उल्टी लिखी हुई है, इस वजह से यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगला यहाँ पे है कि सीएनजी जो है उसका कैलोरीफिक मान जो होता है वो आपका डीजल से ज़्यादा होता है, इसीलिए इसे रेफर किया जाता है, तो ये सही है, तो ये आंसर नहीं होगा। अगला है calorific value of kerosene is more than coal. Kerosene का ज़्यादा होता है इसीलिए इसे फ्यूल की फॉर्म में यूज़ करते हैं, तो ये भी यहाँ पे नहीं होगा। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है, या आपको बी ऑप्शन में दे रखा है। इसके अलावा अगर हम अगले क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करते हैं तो देखिए अगले क्वेश्चन में यहाँ पे आपको कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो आपको निकालनी है और यहाँ पे आपको फ्यूल और जो जितनी एनर्जी ये प्रोड्यूस करेगा ये आपको बता रखा है। इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा यहाँ पे मेहनत नहीं करनी, आपको यहाँ पे क्या करना है, कैलोरीफिक वैल्यू का एसआई यूनिट यहाँ पे पता होना चाहिए। इसके एसआई यूनिट होती है किलो जूल पर केजी, और अगर हम देखें तो कितना केजी दे रखा है, 3.7 केजी दे रखा है, तो इस वैल्यू को आप नीचे रख लीजिए। और कितना आपको एनर्जी दे रखा है ये आपको जूल में दे रखा है, तो जब आपका फाइनल आंसर आएगा उसे आपको किलो जूल में यहाँ पे कन्वर्ट करना होगा। पहले आप इन दोनों को यहाँ पे क्या करिए, इन दोनों को यहाँ पे डिवाइड कर लीजिए, और अगर मैं इन दोनों को यहाँ पे डिवाइड करती हूँ तो ये लगभग जो आपका आंसर आएगा वो आएगा आपका 45 इंटू टेन की पावर सिक्स। अब देखिए ये आपका आंसर आ गया। अब इसे मुझे क्या करना है, इसे मुझे यहाँ पे किलो जूल में यहाँ पे कन्वर्ट करना है। तो इस चीज़ को आपको यहाँ पे गौर करना है, किलो जूल में इसे कन्वर्ट करना है, तो इसे क्या करना पड़ेगा, थाउजेंड से डिवाइड करना होगा। थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो टेन की पावर थ्री यहाँ पे बच जाएगा, और ये फोर्टी फाइव और टेन की पावर थ्री को हम कैसे लिख सकते हैं, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो इस हिसाब से जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन। तो इसकी यानी कि कैलोरीफिक वैल्यू की जो एसआई यूनिट थी उसकी मदद से ही हमने इसके फॉर्मूले को बनाया और इसके न्यूमेरिकल को हमने सॉल्व किया। इसके अलावा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे सामने उसमें बोल रखा है which of the following is not a by product of petroleum. ये क्वेश्चन आपका होमवर्क क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। I hope आप सभी इस क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर दे पाएंगे। इसके अलावा अभी जो रिसेंट एग्जाम हुआ था लास्ट ईयर उसमें हम लोगों से ये क्वेश्चन पूछा गया है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे जूम कर देती हूँ सो that आप लोगों को ये क्वेश्चन यहाँ पे विजिबल हो।
लास्ट क्वेश्चन आज के इस सेशन का है, which of the following substance are present on rubbing surface of matchstick, यानी कि जो आपकी माचिस होती है उसके रबिंग सरफेस में कौन सी चीज़ होती है। तो देखिए उसके रबिंग सरफेस में हम फ्रिक्शन की मदद से, घर्षण की मदद से आग को जलाते हैं, ये तो आपको पता होगा। और साथ ही साथ वहाँ पर होता है आपका पाउडर ग्लास और रेड फॉस्फोरस, और जब हम उसे रब करते हैं तो ये जो रेड फॉस्फोरस होता है ये वाइट फॉस्फोरस में बदलता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा glass powder and red phosphorus. I hope आज के ये सेशन आपको पसंद आया होगा। आज के सेशन में इतना ही, अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले सेशन में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.